कि क्लास में पढ़ने वाले सही बिद्यार्थियों को एक बार मेरे यूटूब चैनल में पुना विलकम हैं जैसे हम लोग इसके पिछे के स्रीज में अध्यान किये हुए हैं जिस स्रीज के माध्यम से हम लोग प्रजेंटेंस का बारे में देखे थे आज हम लोग यहां पास्टेंस के जो चार प्रकार है इस चारो प्रकार के बारे में हम बारी-बारी से अलग-अलग स्रीज के माध्यम से ध्यान करेंगे और इसमें हम पाएंगे कि जैसे पास्टेंस में आपके चार स्रीज कौन-कौन से हैं जिसमें सबसे पहला यहां का यान पाचवा रूप में हम देखेंगे कि पास्ट इंडिफिनिटेंस का ट्रांसलेशन बनाने का नियम इस नियम को कैसे हम समझेंगे किसी नियम पर हम बनाएंगे तो इसके लिए कुछ भी नाम अगर यहां पर होता है कोई भी नाम तो इसके साथ तो इसके मुखे क्रिया में सिर्फ हमें क्या करना है इसके मुखे क्रिया में मुखे क्रिया में सिर्फ दूसरा रूप का प्रयोग करेंगे क्रिया में सिर्फ दूसरा रूप का प्रयोग करेंगे किया जाएगा यानि इसके पहले तक हम लोग ने देखा था कि करता का अनुशार एंजी जो सब्जेक्ट होता था लेकिन यहां पे बहुत के रूप में कुछ नहीं है यहां बहुत के रूप में हम देखेंगे श्यावर कि रूप में क्या है कि यहां ढ निया हम कैसे समझेंगे कि इसी नियम पर हम बनाएंगे तो सबसे पहले इसके पहचान की रूप में हम देखते हैं कि इसके पहचान क्या होंगे तो पहचान में इसमें क्या होता है कि जिश्वा के कंत में आ अगर आता है तो समझे कि आप इसी नियम पे उसको बनाएंगे उसी नियम पे टांसलेट करेंगे इसको अगर इस्टेक्चर करूप में आप लिखना चाहते हैं इसका इस्टेक्चर क्या होगा तो इस्टेक्चर में आप देखेंगे कि इस्टेक्चर इसका होता है सब्जेक्ट का प्रियोग करेंगे पहले उसके बाद आप भीटू का प्रियोग करेंगे इसके बाद आप यहां अब्जेक्ट का प्रियोग करेंगे उसके बाद यहां अदरवर्स का प्रियोग करेंगे बस आपको इतना ही करना है इसके आगे कुछ नहीं करना है अगर हम श्वाकी कंत में हम देखे कि आ गया अब बजार गया वह पुष्टक पढ़ा तो यहां ऐसे जो सेंटेंस होंगे से सेंटेंस के लिए क्लिए हम सिर्फ भीटू का प्रयोग करेंगे जैसे आपका क्या हो गया आपका यूँ हो गया खाना का क्या होता है इत होता है लेकिन इत का जैसे हम भीटू का इस्तमाल करेंगे तो इत जो होता है इत का दूसरा रूप आपका क्या हो जाता है भीवन हो गया भीटू में जब इस्तमाल करेंगे यानि कि भीटू में इस्तमाल करेंगे तो इत का दूसरा रूप क्या हो जा जार गये लिए विन्टु मार्केट वह पुछतक बढ़ी सी रेड़ बूक मैं आपसे बात किया तक्टु यू यानि कि इस तरह से जो भी सिंटेंस होगा सब्सक्राइब बीटू का इस्तेमाल करेंगे बीटू के बाद अब जट का इस्तेमाल करेंगे उसके बाद अगर इसी जाता है जैसे अगर घ्जांपल में देते हैं कि इसी को अगर लेते हैं चाहे हम दूसरा लेते हैं वह बजार गई तो वह का क्या हुआ C हो गया जाना का गो होता है यहां पे वह बजार गई तो यहां नकरातमक है निगेटिव है तो वह बजार गई नहीं होकर बजार नहीं गई यहां लिखेंगे तो वह बजार नहीं गई तो वह का C हुआ यहां उसके बाद structure के हिसाब से did का प्रियो करेंगे उसके बाद nut का प्रियो करेंगे उसके बाद जाना का go होता है उसके बाद बजार कम है तो market होगा तो यहां लिखेंगे she didn't go to market इसी तरह से अगर कहा जाता है कि आपने अंग्रेजी नहीं पढ़ा you didn't read English मैंने अंग्रेजी नहीं पढ़ाया I didn't teach English इसी तरह अगर हम कुछ और भी बाते करते हैं तो आप इसको generally रूप में बिल्कुल general simple sentence के रूप में आप इसको समझ सकते हैं और आप प्रियास करेंगे कि आपके आस पास जो भी आपके environment में होता है जो words होते हैं उस तरह के आप sentence क्रियेट करने का प्रियास करेंगे और निश्चित रुप से आप अच्छे तरह के translator हो सकते हैं आप translate बहतर ढंग से कर सकते हैं या मुझे उमीद ही नहीं बलकि पुरा भरोशा है बशरते की आप नियम को थे भर ध्यान पुर्वक देखें अब इसमें आप देखेंगे यहां जैसे यहां आपका negative हो गया फिर आप यहां इंटोगेटिव की बाद करेंगे इंटोगेटिव में जैसे अगर हम हमने प्रयोग किया तो सबसे पर एक जली भर्व को लाएंगे डीड कर देंगे उसके बाद सब्जेक्ट कर देंगे उसके बाद यहां सब्जेक्ट के बाद आपका भर्वन हो जाएगा क्योंकि डीड का प्रयोग आपने कर लिया है तो भर्वन ही होगा इसके बाद आपका object हो जाएगा उसके बाद आपका other words हो जाएगा लेकिन जैसे intuitive होता है तो लास्ट में आपका note of indication mask होना निशेश्री होता है तो इस तरह से note of indication mask last में हो गया इसी प्यागर सिंटें दिया जाता है कि क्या आप पुष्टक खरीदे note of integration mask क्या पुष्टक खर दे तो यहां आप है या कोई भी subject होगा तो सबसे अधर वर्ष्ट में कुछ नहीं है लास्ट में note of indication mask है तो इसका इस्तमाल हम ने किया तो इस तरह अगर हम कहते हैं कि क्या मैंने कलम से लिखा कि डीड़ाई राइट उच्पेंड क्या आप गेंद खेले डीडव प्लेपॉल तो इस तरह जो भी sentence आप चाहते हैं आप अपने से में आप देखेंगे तो आपका इंट्रू नीगेटिव हो जाता है इंट्रू नीगेटिव का प्रियोग कर सकते हैं तो इंट्रू नीगेटिव में आप क्या देखेंगे कि इंट्रू नीगेटिव में जैसे आपका होता है कि डीड़ का प्रियोग तो पहले करेंगे ही उस उसके बाद सब्जेक्ट का प्रियोग करेंगे उसके बाद आप यहां नट का प्रियोग करेंगे क्योंकि इंट्रू निगेटिव इंट्रोगेटिव प्लस निगेटिव आपका हो गया नट का प्रियोग होगा इसके बाद आपका भर्व वन ही होगा उसके बाद आपका अब आपको नहीं बुलाई अगर ऐसे हम सेंटेंस लेते हैं क्या रानी आपको नहीं बुलाई लास्ट में नोट अप इंटोकेशन मार्श दे दिए तो क्या रानी आपको नहीं बुलाई तो इसमें क्या करेंगे कि रानी है इसके पहले हम डीड का प्रियोग करेंगे डीड उसके के बाद नट का प्रियोग करेंगे बुलाना का समझ रहे हैं कि भर यहां भर बॉन जो है कॉल हो गया पुलाना का और आपको यानिक यूँ हो गया अब्जेक्ट कुरूप में यूँ और लास्ट में नोट फिन्टू इंटू केशन मार्क्स हो गया तो इस तरह हमने देखा कि चाहे वह अफर्मेटिव में बनाना हो यहां अफर्मेटिव में बनेगा तो बस भीट्यू का प्रियोग किये यहां निगेटिव में बनाएंगे तो यहां डीड नट का प्रियोग किये उसके बाद इंट्रोगेटिव में बनाए तो डीड और भीवन का प्रियोग किये तो गुर दे